नमस्कार दोस्तों मैं आशी शुक्ला आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल न्यू मीडिया क्रियेशन आप लोग को बहुत बहुत स्वागत है आज हम बात कर रहे हैं DMCA जी हाँ DMCA Digital Millennium Copyright Act जिसके बारे में आप लोग ने बहुत सुना होगा कि कोपीराइट एक्ट के बारे में अगर आप बहुत मेहनत करके कुछ चीच क्रियेट करते हैं वेब साइट या वेब ब्लॉग पे आप अपने कंटेंट लिखते हैं तो आप लोग अकसर परिशान हो जाते हैं कोई उसको कोपी करके अपने ब्लॉग पे चिपका मारता है आपक कितनी मेहनत से को औरिजिनल कंटेंट बनाया जाता है और डाला जाता है और उसके बाद फिर कोई इसे कॉपी कर ले तो फिर दुख होता है तो इसके लिए भी कुछ नियम और लॉग बने हुए हैं तो आई इसके बारे में जानते हैं इसी को कहते हैं DMCA अर्था डिजिटल Millenium Copyright Act तो ये जानना बहुत जरूरी है कि DMCA क्या चीज होती है इसको कैसे इस्तिमाल करना चाहिए और कैसे इससे बचना चाहिए तो अगर आप अपना खुद का कंटेंट बना रहे हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है अगर आप किसी का कॉपी करके और सारा का सारा कंटेंट कर आप कॉपी करके डाल रहे हैं तो आपको इसके बारे में जनना बहुत ज्यादा जरूरी है कि इसकी जानकारी छोटे और बड़े दोनों तरह के लोगों को होने चाहिए उन WEBSयाइट या ब्लागर होते हैं उनको होने चाहिए तो DMCA का फुल फॉर्म जो होता है Digital Millennium Copyright Act और इसको अक्टूबर 1998 में बिल क्लिंटन रास्पती ने लगू किया था ताकि जो कॉपी करके कोई दूसरी चीज को चोरी करता है और उसके खिलाब इसकी मदद की मिल सके तो अब जानते हैं कि DMCA का फायदा क्या होता है अगर आपकी वेबसाइट से कोई पोस्ट या कंटेंट चोरी करता है तो उसकी रिपोर्ट आप इसके कर सकते हैं और आप अपने वेबसाइट को लाइब मॉनिटर भी कर सकते हैं और इसको ज्यादा से ज्यादा सिक्यूर कर सकते हैं जब आप इसके लिए अपलाई करते हैं तो आपको DMCA Production Certificate आपको मिलेगा और इससे जो भी आपका कोई भी कंटेंट कॉपी करता है तो उसको एक alert message भीजिया जाता है कि भाई तु कॉपी मत कर ये तेरी सहत के लिए अच्छा नहीं है अगर पता है कि आपकी कोई website या आपके ब्लाग से कोई copy करके या copy कर रहा है तो आप उससे भी बता दिये कि उनको बोलें कि आप हमारे content को copy न करें अपने blog से अपनी website से मेरे content को आप हटा दीजे अगर इसके बाद भी नहीं हटाता है तो चेक कर लिए कि वो article है वो पूरा का पूरा copy होना बहुत जरूरी है जी हाँ यदि पूरा का पूरा article उसने copy किया हुआ है तब ही आप उसके उपर claim कर सकते हैं इसका एक नियम है तो इससे पहले आपको action ना ले और उससे copy content पूरा नहीं किया है तो इस पे आप case नहीं कर सकते हैं या गूगल से भी आप DMCA के जरीए case नहीं कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको उनकी पूरे blog को चेक करते रहने चेक कि उन्होंने क्या क्या content आपकी website से लिया हुआ है और अब आप जानते हैं कि इस पर शिकायत कैसे किया जाते हैं अगर आपको पता लगया कि किसी ने आपका पूरा का पूरा डाटा कापी किया हुआ है तो आप Google की जरीए उन पर शिकायत कर सकते हैं और उन्होंने अगर आपका website से डाटा चुराया तो सबसे पहले Google की टर्म से कंडिशन को भी पढ़ लीजे इसमें उसके बाद ही आपको कोई सिकायत करनी होंगी और ऐसा नहीं कि आपने कि थोड़ा सा देखा और हलका सा कॉपी किया और फटाक से किसी कॉप कॉपी राइट मतलब आप नोटिस पर नोटिस बेशते जा रहे हैं है ना तो उनकी पोस्ट सर्च में आ रहे हैं और आपका सारा टाइटल सब चीजें एक जैसी हो तो आपके कॉपी राइट क्लेम नहीं कर सकते हैं अगर आपका पूरा का पूरा कॉपी किया हुआ है उसके बाद ही आप उसके टर्म कंडिशन के पढ़ने के बाद ही आप उस पे सिकायत कर सकते हैं अगर आप खुद किसी से वेफसाइट से पूरा कॉपी करके डाल रहे हैं तो भी ये गलत है आपको किसी दूसरी वेबसाइट से content copy नहीं करना चाहिए और हाँ, आप उनका idea भी नहीं ले सकते हैं, उन्होंने क्या लिखा है, फिर भी आप अपने खुद के talent के हिसाब से उसके बारे में आप लिख सकते हैं, आप कैसे लिखते हैं, आपकी अपनी एक style होनी चाहिए होता है, तो उसमें शब्द और तरीके जो है, वो बदल जाते हैं, तिसलिए वहाँ पर वो आपके अपनी style हो जाती है, तो इसको लोग अपने पर तरीके से लोग पसंद करते हैं, ये depend होता है आपकी लेखनी पर, अब आईए जानते हैं कि DMCA production कैसे अपनी website पर लगाते है अगर आप इसका blog ये website ये DMC production लगाना चाहते हैं, जिससे अगर आपके post ये आपके article चोरी जाए तो आप उसे असानी से किसी simple तरीके से आप उसकी website पर claim कर सकते हैं, तो ऐसा करने के लिए सिर्फ आपको कुछी समय कुछी minute की जुरुत होगी, जिसको simple तरीके से registration करना होत है, तो आए यहां पर दिखते हैं, सबसे पहले आपको यहां पर यह sign up का button दिखाई दे रहा है green color में, यहां आपको sign up करना पड़ेगा, अपना account बनाना पड़ेगा इसमें, create account में जाके, यहां पर आपको अपनी website का link देना हुगा, यहां आप उसका detail परना पड़ेगा, अपना owner name, site के owner कोन है, मकाइदा वो यहां पर देना हुआ, इसमें दिया हुआ आप इसको detail पड़ सकते हैं, description of content ownership and how it was slogan, और यहां पर भी आप पूरा पड़ सकते हैं, agreement देख सकते हैं, account info, अपना नाम अगरा दे, last name, company name, email हो गरा है, phone number, terms and condition, agreement, यहां पर I agree करना है, और इनकी pro service भी है, एक free service है, pro service भी आप pay service लेना चाहते हैं, तो $10 per month, 100 per year तक की है, और आप इसके बाद यहां पर process check out भी कर सकते हैं, और इसका free sign up भी है, आप यह तो free भी कर सकते हैं, इसको, और इसके budget जाते हैं, यहां पर, selected budget, यहां से आप सीधा simple register कर सकते हैं, जिससे आपको एक email password दिया जाएगा, वो इस email password के दोरा आप sign up भी कर सकते हैं, और प्रो वाला में अभी आपको दिखाया है, मैंने कि वहां पर प्रो में आपको कुछ payment देनी पड़ती है, और फ्री sign up के लिए आप यहां पर sign up कर सकते हैं, email अपना नाम, last name और email ID के तुरा, और यह यहां से विजट है, यह जो आपके website में नीचे आप को उनसे विजट में से लगा सकते हैं, उसका यह code दिया हुआ, यह code आप simple copy करके, अपने उसमें लगा सकते हैं, website में, इन में जो भी select करने जीसे यह, यह select करते हैं, यह code चेंज होगा, आप यहां देखे है, code चेंज होगा, one यह व़ए ना, यह हुआ, यह हुआ, यह हुआ, यह हुआ, तो इसमें से जो आपको पसंद आप कर सकते हैं, और यह देखने में कुछ तरीके से दिखिए गा, यह लिगा यह नीचे दिखो आपको दिखा प्रोटक्टिट डी एम सी डाट कॉम ऐसा आपके साइट में नीचे ज़्यातर लगाएं तो ज्यादा अच्छा लगा तो इस तरी के से लोग है और यह दूसरा यहां पर भी टर्मस और करडिशन दिये हुआ है यह आटोमेटिक डाट कॉम ड अधी जोठी है जैसे कैसे अपने क्लेम कैसे करना है उसके लिए यहां पर जाकर क्लेम कर सकते हैं को इस साइट का लिंक हम नीचे दे रखे हैं यहां पर आपना फर्स नाम लास्त नाम और कंपनी नेंव एडर्रस सेट और कंट्री जीप कर्ड फून नंबर अडर्र मेल और किस चीज में क्या आपने वो URL दीजे जिसमें आप क्लेम करना चाहते हैं हाँ पर और इस तरीके से यह form आपको फूरा फिल अप करके फिर यहाँ पर सब में चेक बॉक्स करना है और सिगनेचर आप अपना नाम भी लिख सकते हैं हाँ पर डिश्टल सिगनेचर जैसा भी दिया हुआ फिर सब्मेट में बटन दबा देना है आपको बस फिनिस उसके बाद फिर आप से संपर्किया जाएगा इमेल के द्वारा भी मेर आपके स्मार्टफोन मतलब फोन पर इस इसमिस अइख आए कर नॉर्टफोन तो इसका एफिलेट लिंक पे आप एफिलेट से भी आप इसके लिंक से कुछ कुछ करवाना कर चाहते हैं तो देख से लिए उसके लिए पहले इई एकुरी अगोरे लूंद के लिए भी ईए निग्टलिए और यह इसके बारे में तो इसका plug-in दिये हुआ वहाँ पे भी आपको sign up करना पड़ेगा और फोटो ए पिक्चर के लिए ये वाटर मार्क यूज़ करते हैं है ना वाटर मार्क में आप अपना दिखा सकते हैं अपने company का logo थाकि कोई भी आपकी photo को कॉपी करें तो इसके photo में आपका watermark में आपका domain name दिखाई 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 वाटर मार्क भी है copyright बार इस तरीके से ये इनकी services हैं जिसको आप purchase कर सकते हैं अधिया आप original content यूज़ करते हैं ये आपके लिए बहुत ही अच्छा rank में देता है आपकी site अच्छी rank भी करेंगे अगर आपके copyright protected है तो है ना तो कि यह आप यहाँ पर देख सकते हैं features के बारे में क्या-क्या services और basic plan में क्या है और pro plan में क्या-क्या है यह सारी चीज़ां यहाँ पर लिखी वेए यह आप देख सकते हैं हाँ यह दिखाना चाहरत है इसका certificate work इस तरीके से आपको certificate में लिगा इसके certificate में आपका website title name लिखा रहेगा और website URL लिखा रहेगा verified लिखा रहेगा पर लिंक दिया रहेगा यहाँ पर page is proceed लिखा रहेगा और यह production duration जो है वह कित्ते दिन करेगा वह इसका detail यहाँ mention रहेगा verified लिखा रहेगा और इस तरीके से detail यहाँ लिखे रहेगी protection के बारे है ना इस तरीके से आपको certificate मिलेगा वह ऐसा look उसका रहेगा certificate work है यह है तो यह है DMCA के बारे में जनकरी आपको कैसी लगी क्रिपया कमेंट से में लिखे हैं और आपको अच्छा रगता है तो क्रिपया इस सुवीधा का अपलाब भी उठा सकते हैं तो धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं नेस्ट वीडियो और नमस्कार